ग्वालियर शहर की मुरार, थाटीपुर और क्राइम ब्रांच पुलिस ने करीब छह महीने से फरार चल रहे हत्या के तीन आरोपियों को गिरफ्तार करने में सफलता हासिल की है। इन सभी पर दस दस हजार का इनाम घोषित था। दरअसल 16 जून 2020 को राजेश गुर्जर की हत्या कर दी गई थी। इस मामले में तीन लोगों को नामजद किया गया था। पुलिस को मुखबिर से सूचना मिली थी कि ये लोग उटीला थाना क्षेत्र के मुंडे बाबा के पास मौजूद हैं। इसके चलते मुरार क्राइम ब्रांच और थाटीपुर थाने की पुलिस ने जाल बिछाकर इन बदमाशों की घेराबंदी की और उन्हें पकड़ लिया। ये सभी बदमाश पहले भी कई मामलों में वांछित रहे हैं और उनका आपराधिक रिकॉर्ड भी है। पुलिस के मुताबिक आपस में दोस्त इन लोगों ने रंगबाजी के चलते राजेश गुर्जर की सात नंबर चौराहे के पास हत्या कर दी थी, तभी से ये लोग फरार थे। ग्वालियर से योगेश बिसारिया की रिपोर्ट।
ये थाना मुरार में 16 जून को एक 302 307 की घटना हुई थी, जिसका अपराध क्रमांक है 312 बटे बीस। इसमें आरोपी फरार थे, अभी चार आरोपी फरार थे, जिसमें से तीन आरोपी जिन पर पुलिस अधीक्षक महोदय द्वारा दस दस हज़ार का इनाम घोषित किया गया है, इनको आज मुंडे बाबा रो की का जो रोड है उटीला थाने, उटीला क्षेत्र में, वहाँ से क्राइम और थाना ठाटीपुर की टीम के द्वारा सूचना प्राप्त होने पर बड़ी सूझबूझ के साथ गिरफ्तार किया गया है।
किस रंजिश के चलते हुए उन्होंने हत्या करी थी तीनों आरोपी?
ये एक ही मोहल्ले के रहने वाले थे और जो मृतक राजेश गुर्जर और आरोपी, इनके बीच में आपस का लड़कों लड़कों का रंगबाजी टाइप का विवाद था। तो पूर्व में भी इनके द्वारा छुटपुट घटनाएं हुई थी, इसी के चलते इन लोगों ने इसकी सात नंबर चौराहे के पास हत्या कर दी थी 16 जून को।
इनका इनका फैमिली बैकग्राउंड क्या है?
इनका फैमिली बैकग्राउंड तो ये सब आसपास के क्षेत्रों से, एक उटीला से के पास से कहीं से ऐसे आके बसे हैं यहाँ मुरार में, और इनके पुराने आपराधिक रिकॉर्ड भी हैं जो आरोपी पकड़े गए हैं उनके।